हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे वैदिक कालीन राजनीतिक संस्थाओं के बारे में। आपने नाम सुना होगा सभा, समिति और विदथ। तो ये हैं क्या और ये क्या काम करती थीं, इनका क्या महत्व था उस समय वैदिक काल में, इन सारी चीज़ों के बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे और विस्तृत चर्चा करेंगे। पूरी जानकारी आपको दूंगा, कुछ चीज़ें मैं लिखवाऊंगा, मैंने पॉइंट टू पॉइंट नोट किया है बुक से। एक पेज में मैंने जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं जो एग्ज़ाम्स में पूछी जा सकती हैं, खास करके UGC NET का जो एग्ज़ाम आपका होता है वहाँ पर यहाँ से कहीं ना कहीं एक ना एक क्वेश्चन हमेशा आता है। तो अगर आप UGC NET JRF की तैयारी कर रहे हैं तो भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं, या अगर आप अन्य किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो, तो भी आप देख सकते हैं, क्योंकि इतिहास से प्रश्न हर जगह आते हैं। तो हमारा जो आज विषय होगा वो होगा वैदिक कालीन राजनीतिक संस्थाएं। देखिए, जैसे आज राजनीतिक संस्थाएं हैं लोकसभा, राज्यसभा केंद्र में, और फिर अगर हम राज्य में देखें तो विधानसभा, विधान परिषद या अन्य कई संस्थाएं हैं। तो ऐसे भी, ऐसे प्राचीन काल में भी, वैदिक काल में भी राजनीतिक संस्थाएं होती थीं। तो इनका काम क्या होता था? राजा पर नियंत्रण रखना, उसके कार्यों पर, ताकि राजा निरंकुश ना हो जाए। जैसे आज लोकसभा, राज्यसभा नियंत्रण रखती है, कोई भी मत या फिर कोई भी मान लीजिए प्रस्ताव पारित होना है, विधेयक बनना है, कानून बनना है, तो उस पर सभी की राय ली जाती है। जितने भी राज्यसभा या लोकसभा के सदस्य होते हैं वो सभी अपना उस पर मत देते हैं, वोट करते हैं। तो ऐसे पहले भी वैदिक काल में कुछ राजनीतिक संस्थाएं थीं जो राजा के कार्यों पर नियंत्रण रखती थी, उसकी नियुक्ति वही करती थी। तो उन्हीं राजनीतिक संस्थाओं के बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे। तो वैदिक कालीन साहित्य में तीन प्रकार की संस्थाओं का उल्लेख मिलता है, एक सभा, दूसरी समिति और तीसरा विदथ। इन तीन राजनीतिक संस्थाओं का उल्लेख मिलता है और इनका काम होता था राजा पर नियंत्रण स्थापित करना। अब सबसे पहले हम बात करेंगे सभा की। तो अब हम बात कर रहे हैं सभा की। सभा में कुछ पॉइंट मैं लिखा रहा हूँ, उसको लिख लीजिए। जैसे सभा एक ग्राम संस्था थी, ग्राम संस्था, और सभा का उल्लेख अगर हम कहें तो ऋग्वेद में आठ बार हुआ है और अथर्ववेद में इसका उल्लेख सत्रह बार हुआ है। सभा नामक संस्था का उल्लेख ऋग्वेद में आठ बार और अथर्ववेद में सत्रह बार इसका उल्लेख हुआ है।
सभा का शाब्दिक अर्थ होता है चमकना, अर्थात सभा में वे लोग भाग लेते थे जो चमकते थे। अब चमक, चमकने का मतलब ये है कि वे लोग थोड़े प्रतिष्ठित होते थे। प्रतिष्ठित मतलब एक प्रकार से आप कह सकते हैं उच्च कुल के लोग, थोड़े धनी लोग होते थे, प्रतिष्ठित होते थे। तो ऐसे लोगों की सभा, ऐसे लोगों की जो संस्था थी उसको सभा बोलते थे। और इस सभा में स्त्रियाँ भाग लेती थीं, स्त्रियाँ भी भाग लेती थी, पार्टिसिपेट करती थी, वो भी अपना वाद विवाद करती थी, अपने विचारों को रखती थी। तो कुछ चीज़ें मैं लिखा रहा हूँ, उसको आप लिख लीजिए। जैसे स्त्रियाँ भाग लेती थीं, ऋग्वेद में आठ बार उल्लेख किया गया है, अथर्ववेद में सत्रह बार उल्लेख किया गया है। प्रतिष्ठित व्यक्तियों की संस्था थी और ये वृद्ध लोगों की संस्था थी। वृद्ध लोगों की संस्था भी सभा को हम कहते हैं। ऋग्वेद में सभा के सदस्यों को सभेय कहा गया है। सभेय, सभेय, ऋग्वेद में सभा के सदस्यों को सभेय कहा गया है और ये समूचे जन की सभा नहीं थी। ध्यान दीजिए, पूरे लोगों की सभा नहीं होती थी, इसमें कुछ खास प्रतिष्ठित लोग ही होते थे। अब इसका कार्य क्या होता था? इसका कार्य होता था न्याय संबंधी कार्य, विशेष रूप से न्याय संबंधी न्याय करना। कुछ लोग अपराध करते हैं तो उनके अपराधों के लिए उनको सज़ा देना, उनके साथ न्याय करना, ये इस राजनीतिक संस्था का मुख्य काम था। हालाँकि धार्मिक और राजनीतिक विचार भी इसमें होते थे। तो ये मैंने आपको सभा के बारे में बता दिया। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि सभा क्या थी। तो सभा एक ग्राम, एक बार फिर से मैं एक मिनट में रिवीजन कर देता हूँ। सभा एक ग्राम संस्था थी या प्रतिष्ठित लोगों की संस्था थी या आ, इसमें वृद्ध लोग होते थे और इसमें स्त्रियाँ भाग लेती थीं। सभा का उल्लेख ऋग्वेद में आठ बार और अथर्ववेद में सत्रह बार इसका उल्लेख किया गया है और इसके सदस्य को सभेय कहा जाता था। इतना आपको सभा के बारे में जानकारी रखनी, बाकी और चीज़ें अभी मैं जब अगली संस्था पढ़ाऊँगा तो उसमें भी तुलनात्मक रूप से बताता रहूँगा। अब हम बात करते हैं दूसरी संस्था समिति की। अब हम बात करते हैं समिति की। समिति भी एक राजनीतिक संस्था थी वैदिक काल की। तो समिति एक केंद्रीय राजनीतिक संस्था थी। जैसे मैंने आपको जब सभा पढ़ाया तो मैंने बताया वो एक ग्राम सभा थी, ग्राम संस्था थी, ग्राम संस्था थी सभा। लेकिन जो समिति है ये एक केंद्रीय राजनीतिक संस्था है और ऋग्वेद में इसका उल्लेख नौ बार किया गया है, अथर्ववेद में इसका उल्लेख तेरह बार किया गया है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। ऋग्वेद में उल्लेख नौ बार, अथर्ववेद में उल्लेख तेरह बार। और ये वैदिक लोगों की बड़ी संस्था थी, बड़ी सभा थी। जैसे सभा की अपेक्षा ये थोड़ी बड़ी थी। सभा में मैंने कहा था कुछ प्रतिष्ठित लोग होते थे, तो अब प्रतिष्ठित लोग तो बहुत ज़्यादा होंगे नहीं, कुछ ही होंगे, तो एक छोटी संस्था थी सभा। लेकिन ये जो समिति है ये सभा की अपेक्षा बड़ी थी, क्योंकि समिति में एक विश्व के सारे लोग होते थे। विश्व का मतलब होता है जैसे गांवों के समूह को वैदिक काल में गांवों के समूह को विश्व कहा जाता था।
कई गांव मिलकर एक विश बनाते थे, तो उस पूरे विश के लोग इस समिति में भाग लेते थे, यानी इस समिति के सदस्य होते थे। ये आपको अंतर याद रखना है। सभापति जो होता था, समिति का जो मुख्य सदस्य होता था, उसको बोलते थे ईशासन, ईशासन। और राजा का चुनाव, राजा को हटाना, उसकी नियुक्ति करना या फिर से उसकी नियुक्ति करना, पुनर्नियुक्ति, ये सब काम समिति के, मतलब समिति करती थी, उसकी जिम्मेदारी थी पूरा। राजा को हटाना है, किस राजा को लाना है और किसकी पुनर्नियुक्ति करनी है, यह पूरा काम समिति करती थी। अगर राजा समिति के अनुसार कार्य नहीं करता है तो समिति उसको हटा सकती थी, यानी कि राजा निरंकुश नहीं हो सकता था, वो समिति की इच्छा के अनुसार ही कार्य करेगा, यानी कि लोगों की इच्छा। समिति में लोग थे विश्व के, तो लोगों की इच्छा के अनुसार ही राजा को कार्य करना पड़ता था। और इसके प्रमुख कार्य क्या थे? धार्मिक, राजनीतिक और सामाजिक कार्यों को करना, ये सब इसके समिति के कार्य थे। तो मैंने आपको अभी तक समिति और सभा पढ़ा दिया है। समिति में एक बार मैं एक मिनट में फिर से इसका रिवीजन कर देता हूँ, आप लिख लीजिए कोई पॉइंट अगर छूटा हो तो। यह एक केंद्रीय राजनीतिक संस्था थी। ऋग्वेद में नौ बार उल्लेख किया गया है, अथर्ववेद में तेरह बार उल्लेख किया गया है। ये वैदिक लोगों की संस्था थी, इसमें पूरे विश्व के लोग शामिल होते थे और राजा का चुनाव, उसकी नियुक्ति, पदच्युति और पुनर्नियुक्ति भी समिति ही करती थी या धार्मिक, सामाजिक और राजनीतिक कार्य करती थी। इतना आपको याद रखना है समिति के बारे में। अब हम लोग बात करते हैं विदथ के बारे में। देखिए, विदथ के बारे में जानने से पहले मैं थोड़ा सा आपको सभा और समिति में जो विवाद है उसको लेकर कुछ विद्वानों की कथनों को बता देता हूँ कि किस किस विद्वान ने कौन कौन सा कथन कहा है सभा और समिति को लेकर के। जैसे अथर्ववेद में सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियाँ कहा गया है, इस बात को आप याद रखना। किस वेद में? अथर्ववेद में सभा और समिति को प्रजापति यानी प्रजापति यानी राजा की दो पुत्रियाँ कहा गया है। एक विद्वान है हिलब्रेंड। हिलब्रेंड विद्वान कहते हैं कि समिति जो थी ये एक संस्था थी और सभा थी अधिवेशन स्थल। हिलब्रेंड कहते हैं समिति एक संस्था थी और सभा उसका अधिवेशन स्थल था। लुडविग कहते हैं, लुडविग भी एक विद्वान है, ये कहते हैं कि सभा उच्चतर भवन थी यानी उच्च उच्च सदन थी और समिति निम्न निम्नतर भवन यानी निम्न सभा। फिर से सुन लीजिए, लुडविग नामक विद्वान कहते हैं कि सभा उच्चतर भवन थी और समिति निम्नतर भवन। एक और विद्वान है जिमर। जिमर का कहना है किस की जो सभा है वो एक ग्राम संस्था है और समिति केंद्रीय संस्था है। ये सारी चीज़ें आप याद रखिए, मैं जो बोल रहा हूँ उसको आप लिख लीजिए, क्योंकि मैंने भी पॉइंट में लिखा है, बुक मैंने पढ़ी है, बुक में से जो लिखने लायक है, जो एग्ज़ाम्स में पूछे जा सकते हैं, उसको मैंने एक पेज में लिख लिया है, फिर आपको आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। अब हम विदथ की बात करते हैं। तो विदथ माना जाता है कि ये प्राचीन वैदिक लोगों की संस्था थी, मतलब सभा और समिति से पहले की संस्था थी। सभा और समिति की जनक कहा जाता है इसको। सभा और समिति की उत्पत्ति विदथ से ही हुई है, ऐसा माना जाता है। प्रोफेसर राम शरण शर्मा कहते हैं कि सभा व समिति की पूर्वगामी थी विदथ, यानी विदथ कौन थी? पूर्वगामी थी किसकी? सभा और समिति की। स्त्रियां भी इसमें भाग लेती थीं। देखिए, स्त्रियां सभा में भाग लेती थीं और विदथ में, समिति में नहीं लेती थीं। तो योसा और सूर्या नाम की स्त्रियों का उल्लेख ऋग्वेद में किया गया है। योसा और सूर्या नाम की स्त्रियों का उल्लेख किया गया है। राजनीतिक और धार्मिक विचार इसमें किया जाता था। गाने बजाने, मदिरा पान, खेल इत्यादि का आयोजन भी इसमें किया जाता था। और इंद्र को विदथ की शक्ति कहा गया है। इंद्र, इंद्र भगवान, उनको विदथ की शक्ति कहा गया है। तो ये चीज़ें आप ध्यान में रखिए। तो इतनी चीज़ें जो मैंने बताई हैं इसको आप पॉइंट में अगर लिख लें, लिख लिए होंगे तो अच्छी बात है, नहीं तो आप वीडियो को पुनः देखिए और उसको लिख लीजिए, तब आप याद कीजिए। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि वैदिक काल में सभा समिति प्रमुख राजनीतिक संस्थाएँ थीं। अब देखिए, अब थोड़ा सा और जान लीजिए, दो तीन मिनट सुन लीजिए। जैसे वैदिक काल को दो भागों में बांटा गया है, एक तो ऋग वैदिक काल, एक उत्तर वैदिक काल। ऋग वैदिक काल को हम पूर्व वैदिक काल भी कहते हैं, यानी ऋग वैदिक काल या पूर्व वैदिक काल, और दूसरा उत्तर वैदिक काल। तो पूर्व वैदिक काल में या ऋग वैदिक काल में आप कह सकते हैं कि जो ये संस्थाएँ थीं इनका महत्व ज़्यादा था। सभा समिति या विदथ, इनका महत्व ज़्यादा था, स्त्रियाँ भाग लेती थीं और राजा पर पूरा नियंत्रण रखती थीं। लेकिन जब उत्तर वैदिक काल आया तो धीरे धीरे इन संस्थाओं का महत्व घट गया, क्योंकि उस समय राजा धीरे धीरे शक्तिशाली होने होने लगा। तो अब सभा और विदथ में स्त्रियाँ भाग लेती थी, उनका सभा में जाना एक प्रकार से बंद कर दिया गया, रोक दिया गया, वो भाग नहीं ले सकती थी उत्तर वैदिक काल में। और जो समिति थी उसका भी महत्व कम हो गया, सभा समिति विदथ इन सब का महत्व कम हो गया। एक प्रकार से आप कह सकते हैं इसमें जो राजा था उसके प्रतिनिधि आ गए, सभा समिति और विदथ में राजा के प्रतिनिधि अधिक से अधिक आ गए, तो वो राजा के अनुसार ही संस्थाएँ काम करने लगी। तो जो संस्थाएँ पहले लोकतंत्र का काम करती थी वो अब धीरे धीरे राजतंत्र में बदलने लगी, राजा के अनुसार काम करने लगी। पहले राजा इनके अनुसार काम करता था। तो ये अंतर था ऋग वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल में इन संस्थाओं के कार्य पद्धति में, यानी इनकी कार्य पद्धति कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत चेंज हुई।
बाकी अब इसमें ये चीज़ें हैं कि देखिए इसमें लिखा भी है, ऋग्वैदिक काल में लोकतंत्र का बोलबाला था और जन समुदाय की इच्छा ही राजा की इच्छा थी, जबकि उत्तर वैदिक काल में जन समुदाय की इच्छा का दमन किया गया। उत्तर वैदिक काल में जन समुदाय की इच्छा का दमन किया गया क्योंकि राजनीतिक संस्थाओं का महत्व कम हो गया। धनी शक्तिशाली पुरोहित वर्ग व उक्त संस्थाओं में प्रभुत्व बढ़ गया और राजा निरंकुश हो गया। स्त्रियों की दशा भी ऋग्वैदिक काल में अच्छी थी, लेकिन उत्तर वैदिक काल में चूँकि उनको राजनीतिक संस्थाओं में भाग लेने से रोक दिया गया, इसलिए उत्तर वैदिक काल में उनकी दशा कहीं ना कहीं थोड़ी सी डाउन हुई। तो इतना मैंने आपको बता दिया वैदिक कालीन संस्थाओं के बारे में, सभा, समिति और विदथ। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अगर कोई डाउट है तो उसको आप कमेंट बॉक्स में लिखिए और वीडियो को दोबारा देखिए, तो आई थिंक आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। और आप किस टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं, कौन सा टॉपिक है जिसको आप डिटेल में जानना चाहते हैं, उसको आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। वीडियो अगर पसंद आए तो उसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।